Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 12 फरवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें दोस्तों, शेयर करें और अपने तो सभी दोस्तों के साथ जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं वीडियो को लास्ट तक देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बर्लिन फिल्म महोत्सव में इनमें से किस मंत्रालय ने भाग लिया था? तो दोस्तों बर्लिन फिल्म महोत्सव में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने भाग लिया था। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने बर्लिन अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव दो हज़ार उन्नीस में भाग लिया था। और यह जो महोत्सव है दोस्तों जर्मनी के बर्लिन में सात फरवरी से शुरू होकर सत्रह फरवरी तक चलेगा ये, ठीक है। और देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं बर्लिन में भारतीय सिनेमा को वैश्विक मंच पर प्रदर्शित करने और मीडिया एवं मनोरंजन के क्षेत्र में व्यापार के नए अवसरों की सुविधा के लिए इंडिया पवेलियन की स्थापना की गई है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे बर्लिन फिल्म महोत्सव किस मंत्रालय ने भाग लिया है, तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, भारतीय वायुसेना के प्रमुख air chief marshal Biren Singh Dhanoa इसमें से किस देश के दौरे पर हैं? तो ये हैं दोस्तों बांग्लादेश, ठीक है, ऑप्शन सी बांग्लादेश। देखिए दोस्तों भारतीय वायुसेना के जो प्रमुख हैं air chief marshal Biren Singh Dhanoa, ये ग्यारह से चौदह फरवरी तक बांग्लादेश की चार दिवसीय यात्रा पर जाएंगे, ठीक है, ये जाएंगे दोस्तों। और ये बांग्लादेश वायुसेना की परिचालन और प्रशिक्षण इकाइयों का दौरा करेंगे और ये सार्क राष्ट्रों की द्विपक्षीय सद्भावना यात्रा है, ठीक है। देखिए दोस्तों बांग्लादेश में प्रधानमंत्री और तीन रक्षा सेनाओं के प्रमुखों से भी मुलाकात करेंगे। इस यात्रा से रक्षा सहयोग को बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। तो बांग्लादेश के दौरे पर हैं air chief marshal Biren Singh Dhanoa, भारतीय वायुसेना के प्रमुख, ठीक है, Biren Singh Dhanoa. Question number third है, किस राज्य के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन दस फरवरी को किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री श्रीमती हरसिमरत कौर बादल ने दस फरवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से क्रोमिका मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया है। और यह हिमाचल प्रदेश का पहला मेगा फूड पार्क है जो ऊना जिले के ग्राम सिंघान में स्थित है, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह पार्क जो है एक सौ सात दशमलव तीन चार करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किया गया है और frozen storage, deep freeze, dry warehouse, QC laboratory और जैसी सुविधाएं इसमें जो है प्रोवाइड होंगी, ठीक है। तो रा-, किस राज्य के पहले मेगा फूड का उद्घाटन दस फरवरी को किया गया? Himachal Pradesh. Question number fourth है दोस्तों, पीएम मोदी जी ने हाल ही में कहां पर आईआईटी की नींव रखी है? हुबली में, ठीक है, हुबली, हुगली नहीं है, हुबली है, ठीक है। देखिए दोस्तों पीएम मोदी जी ने कई विकास परियोजनाओं का अनावरण करते हुए दस फरवरी को हुबली कर्नाटक का दौरा किया है, ठीक है, हुबली है ये, ठीक है, हुबली कर्नाटक, कर्नाटक में है, ठीक है। और उन्होंने दोस्तों आईआईटी धारवाड़ और आईआईटी धारवाड़ के लिए आधारशिला रखी है।
और दोस्तों इसमें उन्होंने सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन प्रोजेक्ट जो है इसमें सुविधा राष्ट्र को समर्पित किया और उन्होंने धारवाड़ में निर्मित 2350 जो है इसमें ई गृह प्रवेश में भी भाग लिया है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे मोदी जी ने हाल ही में कहाँ पर आईआईटी की नींव रखी है? हुबली में, कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, पीएम मोदी जी 11 फरवरी को कहाँ पर पेट्रोटेक 2019 का उद्घाटन किया? तो किया है ग्रेटर नोएडा में, ऑप्शन बी, ठीक है। देखिए दोस्तों मोदी जी ने 11 फरवरी को यूपी के ग्रेटर नोएडा स्थित इंडिया एक्सपो सेंटर में पेट्रोटेक का उद्घाटन किया है और ये भारत का प्रमुख हाइड्रोकार्बन सम्मेलन है जिसका आयोजन पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तत्वावधान में किया जा रहा है। और ये भारत के तेल एवं गैस क्षेत्र में हाल के बाजार के निवेशकों के अनुकूल विकास को प्रदर्शित करेगा और आयोजन में लगभग सत्तर देशों के प्रतिनिधियों ने इसमें भाग लिया है, ठीक है। तो मोदी जी ने ग्यारह फरवरी को कहाँ पर पेट्रोटेक दो हज़ार उन्नीस उद्घाटन किया? ग्रेटर नोएडा में। हाल ही में बॉलीवुड की किस अभिनेता का निधन हुआ है? महेश आनंद का, ठीक है, ऑप्शन ए। प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता महेश आनंद का संतावन वर्ष की आयु में अंधेरी मुंबई में निधन हो गया। और दोस्तों ये संदेह है कि उनकी मौत कुछ दिन पहले ही हो गई थी और उनके मृत शरीर को उनकी मौत के समय के कारण का पता लगाने के लिए परीक्षण हेतु भेजा गया था। और दोस्तों वह जो है मजबूर, शहंशाह, थानेदार, कुली नंबर वन, प्यार किया नहीं जाता जैसी बड़ी फिल्मों में हिस्सा रहे हैं वो, ठीक है। तो बॉलीवुड अभिनेता का निधन हो गया महेश आनंद का। ग्रैमी अवार्ड्स 2019 कहाँ पर आयोजित किया गया? ये आयोजित किया गया लॉस एंजलिस में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों इकसठवें ग्रैमी अवार्ड्स लॉस एंजलिस में स्टेपल सेंटर में आयोजित किए गए। और दोस्तों इसमें डोनाल्ड ग्लोवर और लुडविग गोरासन के सॉन्ग दिस इज अमेरिका के सॉन्ग ऑफ द ईयर चुना गया है, ठीक है। सॉन्ग ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? डोनाल्ड ग्लोवर और लुडविग गोरासन के सॉन्ग दिस इज अमेरिका, ठीक है, दिस इज अमेरिका को सॉन्ग ऑफ द ईयर चुना गया है, आप ये याद रखेंगे, ठीक है। और लेडी गागा और ब्रैडली कपूर ने सैलो के लिए सर्वश्रेष्ठ पॉप जोड़ी का अवार्ड जीता है। सर्वश्रेष्ठ पॉप जोड़ी का अवार्ड सैलो के लिए लेडी गागा और ब्रैडली कपूर, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। इसके अलावा एरियाना ने स्वीटनर के लिए सर्वश्रेष्ठ पॉप वोकल एल्बम का अवार्ड जीता है, जबकि माई वे के लिए विली नेल्सन ने best traditional pop vocal album award जीता है, ठीक है। तो ये आप फैक्ट याद रखेंगे। ग्रैमी अवार्ड्स कहाँ आयोजित किए गए? लॉस एंजल्स में। क्वेश्चन नंबर एट है, बहुत महत्वपूर्ण है। इकसठवें ग्रैमी अवार्ड्स 2019 में किसने सर्वश्रेष्ठ रॉक सॉन्ग का अवार्ड जीता है? मास डक्शन, ठीक है, ऑप्शन सी मास डक्शन। देखिए दोस्तों जैक एंटोनॉफ और एनी क्लार्क के मास डक्शन ने इकसठवें ग्रैमी अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ रॉक सॉन्ग का अवार्ड जीता है, ठीक है। और ग्रेना वाट फ्लीट के फ्रायर्स द फेयर के ने बेस्ट रॉक एल्बम का अवार्ड जीता है, ठीक है, बेस्ट रॉक एल्बम का अवार्ड, जबकि सर्वश्रेष्ठ रॉक सॉन्ग का अवार्ड मॉस डक्शन ने।
तो ये आप याद रखेंगे। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, किस राज्य में हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित की गई? हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित की गई उत्तराखंड में, ऑप्शन सी। आठ फरवरी को यू उत्तराखंड के टिहरी जिले में एक हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित की गई और ये हिमालय क्षेत्र में बादल फटने की घटनाओं का पूर्वानुमान लगाने और निगरानी करने के लिए स्थापित किया गया है, ठीक है। और यह क्लाउड गतिविधियों को निगरानी करने वाली देश की दूसरी वेधशाला है, ठीक है, उत्तराखंड में। किस पक्षी को प्रवासी प्रजाति के संरक्षण पर संयुक्त राष्ट्र के तेरहवें सम्मेलन का शुभंकर घोषित किया गया? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, ठीक है, option A. Great Indian bustard को दोस्तों संयुक्त राष्ट्र प्रवासी प्रजाति संरक्षण के तेरहवें सम्मेलन का शुभंकर घोषित किया गया है और यह पंद्रह फरवरी से बाईस फरवरी 2020 तक गुजरात के गांधीनगर में आयोजित किया जाएगा। शुभंकर को केंद्रीय मंत्री हर्षवर्धन सिंह ने लॉन्च किया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस राष्ट्र के राष्ट्रपति को अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष चुना गया है? अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष चुना गया मिस्र के। देखिए दोस्तों, मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं अब्देल फतेह अल सीसी को इथोपिया में आयोजित महाद्वीपीय निकास शिखर सम्मेलन में अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष चुना गया है और अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष अपने एक साल के कार्यकाल के दौरान संबोधित किए जाने वाले मुद्दों के एजेंडे तय करते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, ये अफ्रीकी जो एक महाद्वीपीय संघ है जिसमें अफ्रीका महाद्वीप के पचपन देश शामिल है, उसकी स्थापना कब की गई थी? छब्बीस मई 2001 को, छब्बीस मई 2001 को की गई थी, ठीक है। तो मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी, इनको चुना गया अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष। Chennai open ATP challenger tournament खिताब किसने जीता है? कोरेंटिन मोटेट, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। इन्होंने दोस्तों एकल फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के एंड्रयू हैरिस को छः तीन छः तीन से हराया है, ठीक है। और मोटेट का यह दूसरा चैलेंजर खिताब है जिन्हें 80 एटीपी अंक मिले, जबकि एंड्रयू को 48 एटीपी अंक मिले हैं। अबू धाबी न्याय विभाग ने किस भाषा को शहर की अदालतों में बोले जाने वाली तीसरी आधिकारिक भाषा के रूप में जोड़ा गया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी को जोड़ा गया दोस्तों, ठीक है, हिंदी लैंग्वेज को, ऑप्शन भी करेक्ट है। देखिए दोस्तों, अबू धाबी न्याय विभाग ने अरबी और अंग्रेजी के साथ शहर के अदालतों में बोली जाने वाली तीसरी आधिकारिक भाषा के रूप में, ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में हिंदी को जोड़ दिया है। इस कदम का उद्देश्य दोस्तों विदेशियों को भाषा अवरोध के बिना मुकदमेबाजी की प्रक्रिया, उनके अधिकारों और कर्तव्यों के बारे में जानने में मदद करना है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, यह कदम दोस्तों द्विभाषा मुकदमेबाजी प्रणाली के हिस्से के रूप में उठाया गया था, जिसका पहला चरण नवंबर दो अठारह में शुरू किया गया था, ठीक है। तो हिंदी को जोड़ा गया ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में अबू धाबी न्याय विभाग ने। हुरून इंडिया परोपकार सूची 2019 में सबसे शीर्ष पर कौन है? मुकेश अंबानी, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, मुकेश अंबानी अक्टूबर 2017 और सितंबर 2018 के बीच चार सौ सैंतीस करोड़ रुपए के दान के साथ 9 फरवरी को हुरून इंडिया की परोपकार सूची में दो हज़ार अठारह में शीर्ष स्थान हासिल किया है, ठीक है, मुकेश अंबानी ने। उनके बाद पीरामल ग्रुप के चेयरमैन अजय पीरामल है, जिन्होंने 200 करोड़ रुपए का दान किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा, हुरून इंडिया परोपकार सूची में सबसे शीर्ष पर कौन है? मुकेश अंबानी सेकंड नंबर पर है। पीरामल ग्रुप के चेयरमैन अजय पीरामल।
शेन वार्न को किस आईपीएल टीम का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया गया है? राजस्थान रॉयल्स का, ठीक है, ऑप्शन ए। शेन वार्न को आगामी आईपीएल के लिए राजस्थान रॉयल्स का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया गया है। उन्होंने 2011 से आईपीएल के चार सत्रों में राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी की थी, जिसके बाद उन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूप पर संन्यास ले लिया था। ठीक है, राजस्थान रॉयल्स। बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास अमन 2019 का आयोजन किस राष्ट्र द्वारा किया जाएगा? अमन 19, सॉरी दोस्तों, अमन 2019 नहीं, अमन 19 का आयोजन ये पाकिस्तान द्वारा किया जाएगा। ठीक है, पाकिस्तान। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। यह श्रृंखला का वर्तमान में अभ्यास छठवां है, जिसमें 45 राष्ट्र सहभागी हैं। ठीक है, और पाकिस्तानी बेड़े commander vice admiral Amjad Khan Niazi जो है मुख्य अतिथि हैं। तो बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास अमन 19 का आयोजन किस राष्ट्र द्वारा किया गया? पाकिस्तान। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस राज्य में गर्जी गारजी बेलोनिया रेल मार्ग का उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर था दोस्तों ऑप्शन बी, ठीक है, त्रिपुरा। ठीक है, त्रिपुरा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का हमारा सवाल क्या है, किस देश ने नीलांबर आचार्य को भारत में राजदूत नियुक्त किया है? नीलांबर आचार्य को भारत में राजदूत किस देश ने नियुक्त किया है? तो आप लोग इसका आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। ठीक है, तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले को जरूर देख लें। Daily current affairs वीडियो जो पाँच बजे जरूर देखा करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।